हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Rahul Agarwal and welcome back to Digitally Solved. तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा जब भी भी आप कोई यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हैं तो ऐसी कौन-कौन सी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए जो कि आपकी बेसिकली YouTube SEO में हेल्प कर सकती हैं, यानी कि आपकी वीडियो रैंकिंग को इम्प्रूव कर सकती हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक वीडियो अपलोड कर रखी है, मैं इसके एडिट सेक्शन में आ गया हूँ, वीडियो डिटेल्स सेक्शन में आ गया हूँ। सबसे पहले हम एक एक करके सारे स्टेप्स को देखेंगे और एक एक करके छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं उनको सबको क्लैरिफाई करते जाएंगे, क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, क्या-क्या चीज़ें आपकी रैंकिंग जो है इंप्रूव कर सकती हैं। तो देखिए सबसे पहले हो गया हमारा टाइटल। हमें एक टाइटल देना है, कोशिश करनी है टाइटल थोड़ा कैची हो और हमारे पास जो कीवर्ड है वो टाइटल में ज़रूर आता हो और वो नेचुरल लगना चाहिए टाइटल में आते हुए, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि वो फोर्स्ड है। और फिर हम गाइस ये पाइपलाइन यूज़ कर सकते हैं, इसको पाइपलाइन कहते हैं। यूट्यूब में काफ़ी लोग यूज़ करते हैं इसको वीडियोस के टाइटल में अपने। और फिर अपने चैनल का नाम दे सकते हैं या फिर कोई सब टॉपिक है तो फिर आगे दे सकते हैं, या फिर जैसे कोई मेन टॉपिक है तो हम उसके अंडर कैटेगरी में इसको दे सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में गाइस मैं यूजुअली क्या करता हूँ, सेम टाइटल ही लिख देता हूँ नीचे एक बार तो, तो इससे क्या होता है कीवर्ड्स जो हैं वो मेरे डिस्क्रिप्शन में भी आ जाते हैं। और फिर डिस्क्रिप्शन में थोड़ा अगर आप चाहते हैं तो वीडियो बेसिकली किस बारे में उसके बारे में भी एक दो लाइनें लिख सकते हैं, तो वो काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि क्या है इससे वीडियो की थोड़ी डिटेल मिल जाती है। फिर आप यहाँ पे कोई लिंक्स दे सकते हैं अगर आपको कोई लिंक प्रोवाइड करना है तो, जैसे मैंने इमेज कंप्रेशन वीडियो का एक लिंक दे रखा है यहाँ पे, तो वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। फिर आप अपने चैनल के बारे में जनरल इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, जैसे मैंने लिख रखा है this is an educational channel, और फिर अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह को दे सकते हैं। अगर आपने गाइस कोई कॉपीराइट यूज़ करा है, यानी कि कोई म्यूज़िक या इमेज ऐसी यूज़ करी है जिसको कॉपीराइट आपको क्रेडिट देना हो, तो फिर आप वो दे सकते हैं, लेकिन वो यूजुअली मेरा नहीं होता है तो फिर वो मैं नहीं दूंगा। यहाँ पे मैं अपने अंदर सोशल मीडिया के लिंक्स लगा सकता हूँ। और गाइस तीन हैशटैग तो कंपलसरी लगाने ही चाहिए आपको, तीन मैक्सिमम ही अलाउड होते हैं यूट्यूब में आज की डेट में, तो आप ज़रूर लगाइए इन्हें। आप इन्हें स्टार्टिंग में भी लगा सकते हैं गाइस, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बस एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो कहाँ पे अपीयर होते हैं, हमेशा वो है जो अपीयर वहीं पर होंगे। तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो अपीयर कैसे होते हैं। यहाँ पे मैंने वीडियो खोल ली है और देखिए बिल्कुल स्टार्टिंग में ही अपीयर होंगे। मैं अगर कहीं पर भी लगाऊँ इनको, ये स्टार्टिंग में ही अपीयर होंगे, तो आपकी मर्ज़ी है। मैं एंड में इसलिए लगाता हूँ ताकि वो थोड़ा नीट एंड क्लीन लगे, डिस्क्रिप्शन को डिस्टर्ब ना करे। फिर आ जाते हैं हम गाइस थंबनेल पे। थंबनेल मैं यूजुअली कैनवा से बनाता हूँ, काफ़ी इजी रहता है। एक थंबनेल का टेम्पलेट बेसिकली मैंने डिज़ाइन कर रखा है, उसमें थोड़े बहुत चेंजेस करके बहुत ही ईजिली हर बार मैं बना सकता हूँ, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और एकदम क्लियर थंबनेल बन जाता है। थंबनेल आपका क्लियर होना चाहिए और जो टॉपिक आप उसमें वीडियो में एक्सप्लेन कर रहे हैं वो एकदम विजिबल होना चाहिए, वो उसको ढूंढना ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जो भी ऑडियंस आपकी आती है, जो भी कस्टमर आते हैं, थंबनेल देखते ही गाइस उसको समझ आ जाना चाहिए कि वीडियो किस बारे में है। क्योंकि क्या होता है गाइस, इतनी सारी वीडियोस हैं यूट्यूब पे, लोग यूजुअली थंबनेल देख के ही क्लिक कर देते हैं, टाइटल कोई काफ़ी लोग नहीं पढ़ते हैं। तो थंबनेल इतना होना चाहिए आपका कि थंबनेल देखते ही लोग आपकी वीडियोस पे आ जाएं। फिर प्लेलिस्ट, गाइस हम प्लेलिस्ट ऐड करनी कभी-कभी भूल जाते हैं क्योंकि हमें वो दिखती नहीं या इतनी इंपॉर्टेंट नहीं लगती, लेकिन प्लेलिस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है जब देखिए आपका चैनल लॉन्ग टर्म के लिए आप सोच के चला रहे हैं और।
डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज या डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स में आपका चैनल हो जाता है आगे चल के, तो प्लेलिस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। लोग प्लेलिस्ट से सर्च करने लग जाते हैं, तो प्लेलिस्ट में आपको कोशिश करनी है कि सारी की सारी वीडियो किसी ना किसी प्लेलिस्ट में ज़रूर एडेड हो। फिर राइट साइड में हम देख लेते हैं कि सबटाइटल्स अगर आपको ऐड करने हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन अभी मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा टीडियस टास्क हो जाता है, लेकिन इंपॉर्टेंट ज़रूर है ये मैं कहूँगा आपको। बल्कि मैं रेकमेंड करूँगा कि आप अदर लैंग्वेजेस के सबटाइटल्स अगर अपलोड कर सकते हैं तो वो भी करिए। तो उससे क्या होता है, भले ही आपने वीडियो बनाई चाहे हिंदी या इंग्लिश में, और सबटाइटल्स आपने दो चार और लैंग्वेजेस में अपलोड कर दिए, तो हो सकता है कि आपका कंटेंट जो है वो उस कंट्री में या उस लैंग्वेज स्पेसिफिक रीजन में भी चलना स्टार्ट हो जाए। तो ये व्यूज़ लाने का एक बहुत अच्छा तरीका है, क्योंकि सारी दुनिया जो है गाइस हिंदी और इंग्लिश नहीं बोलती है, और भी काफ़ी लैंग्वेजेस बोली जाती हैं। फिर आते हैं गाइस हम एंड स्क्रीन पे। मैं यहाँ पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। अगर आपको कोई समझ नहीं आ रहा है, सजेस्टेड वीडियो कोई समझ नहीं आ रही है, तो अब ये बेसिक वाला एंड स्क्रीन जो है ऐड कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, एक साइड पे आपका चैनल को सब्सक्राइब का आ जाएगा ऑप्शन, और लेफ्ट साइड में एक साइड पे आपके पास best video for viewer default कोई भी सेलेक्ट कर लेगा यूट्यूब आपके लिए। तो एक ना एक एंड स्क्रीन ज़रूर आपको ऐड करना चाहिए। फिर आ जाते हैं कार्ड्स। कार्ड्स भी मैं रेकमेंड करूंगा इस आप ऐड करिए। इससे क्या होता है, क्रॉस प्रमोशन आपकी चैनल की हो रही है, आपने अपनी ही वीडियो पे किसी और वीडियो का बेसिकली एक तरह से लिंक लगा रखा है, तो क्रॉस प्रमोशन हो जाती है, तो ये काफ़ी अच्छा रहता है और यूट्यूब के SEO के एल्गोरिदम के लिए भी ये अच्छा है। फिर आ जाते हैं हम गाइस ये ऑडियंस वाले सेक्शन में, जिसमें हम no it's not made for kids कर देंगे। अगर किड्स के लिए आप कर देते हैं तो आपके पास थोड़ी रिस्ट्रिक्शंस हो जाती हैं, तो आपको ध्यान रखना है इस बात का। और अगर गाइस आपकी वीडियो जो है वो पेड प्रमोशन है, यानी कि किसी स्पॉन्सर्ड वीडियो है, तो आपको ज़रूर ये जो है ऑप्शन टिक करना है, ताकि यूट्यूब को पता रहे और यूट्यूब बाकी यूज़र्स को अपने दिखा सके। फिर आ जाते हैं गाइस टैग्स पे। टैग्स वैसे तो हम काफ़ी सारे डाल सकते हैं, बट हमारे पास 500 कैरेक्टर्स की लिमिट होती है बेसिकली, लेकिन इसमें हम काफ़ी सारे टैग्स डाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्टार्ट करेंगे हम टैग्स डालना जो है गाइस अपने कीवर्ड से रिलेटेड, और धीरे धीरे हम ब्रॉड चलते जाएंगे। अब जैसे मैंने वर्डप्रेस डाल दिया, वर्डप्रेस ट्यूटोरियल डाल दिया, आपको बेसिकली टैग्स ऐसे डालने हैं कि लोग क्या सर्च कर रहे होंगे इस वीडियो से रिलेटेड, या इस वीडियो में ऐसा क्या है जो लोग सर्च कर सकते हैं, ताकि मेरी वीडियो देखे तो उनको इन्फॉर्मेशन जो है वो सही दिखे। ऐसे सोच के गाइस आपको टैग डालने हैं। तो आप खुद से क्वेश्चन पूछिए, जैसे how to create a WordPress post अगर है तो वो क्वेश्चन लोग पूछते हैं, तो मेरी वीडियो देखनी चाहिए, इसलिए मैंने ये टैग डाला है। फिर मैं रेकमेंड करूंगा आप कोई ब्रॉड टॉपिक ले लीजिए, जैसे digital marketing हो गया, वेबसाइट मार्केटिंग हो गया, online marketing हो गया, ये सब आप डाल सकते हैं। और अपना ब्रांड नेम मैं रेकमेंड करूंगा कि आप हर वीडियो में डालें, तो इससे क्या होता है, आपकी एक वीडियो अगर कोई देखता है यूज़र, कोई एक वीडियो पर क्लिक करता है, तो सजेस्टेड वीडियो में या रिकमेंडेड वीडियोज़ में उसको आपकी बाकी वीडियोज़ दिखने लग जाएंगे एक एक करके। तो ऐसे करके गाइस अपने टैग्स आप डिसाइड कर सकते हैं। ज़्यादा भरने की ज़रूरत नहीं होती है टैग्स से, लेकिन हाँ आपको कोशिश करनी है कि आप 250 के अराउंड कैरेक्टर की लिमिट यूज़ करें, ताकि आप बेसिकली कवर कर लें सारे बेसिस जो भी आपके टैग्स के हैं। फिर आ जाते हैं हम guys language and caption certification पे। अब आपको पता है मैं कैप्शन तो नहीं यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं इन दोनों को नन रहने दूंगा, लेकिन लैंग्वेज, वीडियो लैंग्वेज को मैंने हिंदी ज़रूर सेलेक्ट कर रखा है। अब रिकॉर्डिंग डेट और लोकेशन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन SEO पे मैंने देखा ये बिल्कुल भी रैंकिंग में इफेक्ट नहीं करती है, तो इसलिए मैं इसको ब्लैंक छोड़ देता हूँ। अगर आपका मन है तो आप डाल सकते हैं, सर्च रिजल्ट में शायद आपको थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट मिल जाए। फिर आ जाते हैं गाइस लाइसेंस एंड डिस्ट्रीब्यूशन वाले पार्ट में। इसको हम स्टैंडर्ड लाइसेंस रहने देंगे और अलाउ एम्बेडिंग आप कर सकते हैं। इससे क्या है, बेसिकली थर्ड पार्टी वेबसाइट्स पे लोग आपकी यूट्यूब वीडियोस को डाल सकते हैं। और फिर आ जाते हैं हम गाइस शॉर्ट सैम्पलिंग पे। अब देखिए इसमें क्या है, allow people to create shorts using parts of this video. तो अगर ये मैंने टिक कर रखा है तो फिर ये अलाउड होगी चीज़ें। ये क्या है गाइस, मैं इसके बारे में एक वीडियो बना चुका हूँ, शॉर्ट वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा नीचे, आप वो चेकआउट करें। तो वहाँ से आप समझ जाएंगे बेसिकली क्या होता है। यूट्यूब की वीडियो अगर बहुत बड़ी है, किसी को शॉर्ट खाली एक छोटा सा पार्ट प्रमोट करना है तो फिर वो उसके पास ऑप्शन हो जाता है। फिर आ जाते हैं हम गाइस कैटेगरी पे। तो हमने कैटेगरी जो एजुकेशन सेलेक्ट कर रही है, क्योंकि मेरी एजुकेशनल पर्पज़ की वीडियो है तो हमने एजुकेशन यहाँ पे सेलेक्ट कर ली है। एंड लास्ट गाइस हमारे पास ऑप्शन है कमेंट्स एंड रेटिंग्स का। तो हमारे पास कमेंट विजिबिलिटी में चार ऑप्शन होते हैं, allow all comments, hold potentially inappropriate comments for review, hold all comments for review, disable comments. तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा इस आप सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर लें, hold potentially inappropriate comments for review. इससे क्या है, अगर कोई भी आपके पास स्पैम कमेंट्स आते हैं, बेसिकली लोग क्या करते हैं रैंडम लिंक्स लगा के चले जाते हैं रैंडम वेबसाइट्स के, तो वो बिल्कुल आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होते हैं क्योंकि बिल्कुल भी आपसे रेलेवेंट नहीं है और इससे आपकी ग्रोथ में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आप इसलिए सेकंड ऑप्शन जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो फर्स्ट भी कर लीजिए, और अगर आपको लगता है कि थोड़ी कॉन्ट्रोवर्शियल वीडियो है आपकी तो आप hold all comments for review या फिर डिसेबल कमेंट्स भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे बेसिकली कमेंट्स की सॉर्टिंग का ऑप्शन होता है, टॉप या न्यूएस्ट, तो वो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे है show how many viewers like and dislike this video. तो आप बेसिकली इसको लाइक या डिसलाइक का टिक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं रेकमेंड करूंगा इसके आप इसको सेलेक्ट ही रहने दीजिए, क्योंकि लोगों को अच्छा लगता है जब वो देखते हैं कितने लाइक्स हैं, अगर एक लाइक दबाए तो उनसे लाइक बढ़ रहा है या नहीं। फाइनली गाइस एक और चीज़ है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे अपनी वीडियो खोल लेता हूँ एक बार को, और यहाँ पे देखिए वीडियो क्वालिटी एच डी और एच डी हो रखी है। तो आपको ध्यान रखना है कि यूट्यूब स्पेसिफिकली प्रमोट करता है जो एच डी क्वालिटी की वीडियोस है उनको ज़्यादा प्रमोट करता है। तो अब मैं बिल्कुल रिकमेंड करूँगा आपसे, अगर आप वीडियो बना रहे हैं तो सेवन ट्वेंटी पी तो मिनिमम होनी चाहिए, बट अगर वन ज़ीरो एट ज़ीरो पी हो यानी कि फुल एच डी हो तो बहुत अच्छी बात है। तो गाइस यहाँ पे मैंने जो अपनी वीडियो खोल ली है, अब मैं आपको नीचे चल के दिखाना चाहता हूँ जो मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बात एक बताना चाह रहा था, कमेंट सेक्शन में होती है ये। अब ये क्या दिक्कत होती है इसमें, ये वीडियो के अपलोडिंग टाइम पे हम नहीं कर सकते, अगर आपने वीडियो शेड्यूल कर रखी है तो हम नहीं कर सकते, इसे हमें बाद में ही करना होता है वीडियो के अपलोड होने के बाद। क्योंकि हमें क्या करना है, देखिए बेसिकली हमें वीडियो में एक पिन कमेंट करना है, कमेंट जो है पिन करना है। अब देखिए मैंने इसको कमेंट तो लिख रखा है यहाँ पे, लेकिन ये पिंड नहीं है अभी तक। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कमेंट के राइट सेक्शन में आएंगे और तीन डॉट्स हैं यहाँ पे और इसको हम पिन कर देंगे। तो पिन कमेंट से गाइस बेसिकली यूट्यूब एल्गोरिदम की रैंकिंग में आपको इफेक्ट दिखेगा। मैं हर बार आपको बोलूँगा कि आप हर वीडियो को पिन करके ज़रूर रखें, उसमें कुछ भी कमेंट करें आप और पिन कर दीजिए उसको, ताकि कोई भी यूज़र अगर आता है तो हो सकता है वो इसका ही रिप्लाई कर दे दे, और इससे YouTube SEO का एल्गोरिदम काफ़ी इंप्रूव होएगा आपकी वीडियोस के लिए। तो ये बात हो गई गाइस फाइनली सारी वीडियो डिटेल्स की, वीडियो सेटिंग्स की, जो भी आपको देखनी है while uploading your YouTube video. और इस बात का ध्यान रखिएगा गाइस, अगर आप यूट्यूब पे नया चैनल बनाया है आपने और आपकी ग्रोथ स्लो लग रही है आपको, तो बिल्कुल आपको परेशान होने वाली बात नहीं है। काफ़ी पेशेंस का गेम है यूट्यूब, स्पेशली स्टार्टिंग में। मैं रिकमेंड करूंगा अगर आप इसको स्टार्ट कर रहे हैं, अगर आप गाइस इसमें नया चैनल स्टार्ट कर रहे हैं तो मैं आपसे कहूंगा कि आप ये मान के चले कि सिक्स टू एट मंथ्स के लिए ही ग्रोथ बहुत मिनिमल रहेगी, मेरे पास ज़्यादा ग्रोथ नहीं आएगी, ज़्यादा व्यूज़ या सब्सक्राइबर काउंट नहीं आएंगे, और उसके बाद ही आपके पास चांसेस हैं कि आपका चैनल जो है वो अच्छे से ग्रो करना स्टार्ट करे, जिससे कि आपको अच्छी मोटिवेशन मिले।
तो इतना आप में पेशेंस होना चाहिए गाइस। यूट्यूब का एल्गोरिदम ही ऐसा है और आजकल की डेट में आपको पता ही है यूट्यूब के इतने सारे चैनल्स बन गए हैं, काफ़ी ज़्यादा क्राउडेड हो गया है यूट्यूब का स्पेस, तो इसलिए हर चैनल प्रमोट करना ईजी नहीं है। लेकिन आप अपना कंटेंट रेगुलर इंटरवल्स पे डालते रहिए। ऐसा नहीं कि आपने एक हफ्ते में तो सात वीडियोस डाल दी और फिर अगले हफ्ते आप दो ही डाल पाए। इससे बेटर है कि आप एक अच्छा सिस्टम डिवाइस कर लें, सिस्टम बना लें, एक कैलेंडर बेसिकली बना लें, सोशल मीडिया कैलेंडर बना लें कि आप हर हफ्ते तीन या चार वीडियोस डालेंगे लेकिन रेगुलर डालेंगे, और अपने कंटेंट को है जो रेगुलरली इंप्रूव करने की कोशिश करें किसी ना किसी तरीके से। और अगर आपका कंटेंट अच्छा है और ओरिजिनल है तो वो ज़रूर रैंक करेगा एक ना एक दिन। तो चलिए गाइस, आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसे ही और digital marketing रिलेटेड वीडियोज़ के लिए। Thank you for watching this video guys, I will see you in the next one.